हाँ तो भाई आज के इस वीडियो में हम कंपैरिजन करने वाले हैं काफी तगड़े दो tws में, दोनों ही बोट की तरफ से आते हैं और काफी ज्यादा हाइप बनी है भाई। काफी बंदे मुझे कमेंट कर रहे हैं कि भाई अमेज़न का प्राइम डे सेल आ चुका है, दोनों प्रोडक्ट लॉन्च भी होने वाले हैं, भाई हमको कौन सा लेना चाहिए, कौन सा हमारे लिए बेस्ट होगा। पहला आता है बोट का immortal 171, then second आता है बोट का Airdopes Max. भाई उसका जो नाम है ना बोट का Airdopes Max, भाई सच में काफी मैक्स प्रोडक्ट है, काफी अच्छी प्राइस में काफी तगड़े फीचर्स आपको मिलते हैं। अब ये कम नहीं है भाई, boat immortal 171 भी कम नहीं है, क्योंकि आपको पता है बोट का इमोर्टल सीरीज है जो कि एक प्रीमियम सेगमेंट वाला सीरीज है। यहाँ पर जो भी प्रोडक्ट आपको मिलते हैं वो आपको लगभग लगभग 1500-1600 की प्राइस में मिलते हैं। लेकिन भाई बोट का immortal 171 आपको स्पेशल लॉन्च प्राइस पर ओनली फॉर तेरह सौ रुपए का मिल रहा है। तो वहां पर काफी ज्यादा कंफ्यूज क्रिएट हो रहा है कि भाई कौन सा हमको लेना चाहिए। तो भाई इस वीडियो में आप बने रहिए, अगर आप भी इसमें कंफ्यूज में फंसे पड़े हैं कि भाई कौन सा लेना चाहिए तो इस वीडियो में बने रहिए, सारा कुछ आपको बताऊंगा कि कौन सा आपको बाय करना चाहिए, कौन सा नहीं करना चाहिए, कौन सा आप स्किप कर सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखो प्राइस की मैं बात करूंगा, दोनों का जो प्राइस है ना उसमें ओनली फॉर सौ रुपए का डिफरेंस है। जो बोट का Airdopes Max आपको मिलता है वो बारह सौ रुपए का है एंड जो immortal 171 है वो तेरह सौ रुपए का आपको मिलता है। कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ओनली फॉर सौ रुपए का डिफरेंस है, लेकिन भाई फीचर्स में काफी बड़ा डिफरेंस आपको मिलता है। देखो दोनों का लिंक आपको दे दूंगा, वीडियो के एंड तक आप सारा कुछ समझ लेना, उसके बाद में जो भी आपको ऑर्डर करना है वो लिंक से आप ऑर्डर कर पाओगे। और भाई टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि अभी आपको पता है सेल आने वाला है, राखी आने वाली है, दिवाली आने वाली है, बिग बिलियन भी आने वाला है, काफी बड़े बड़े सेल आपको देखने मिलेंगे। तो बेस्ट डील अगर आपको चाहिए तो भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको यहाँ पर सारा डील्स वगैरह देखने के लिए मिलता रहे। तो अब स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखो डिजाइन की मैं बात करूंगा, डिजाइन से स्टार्ट करेंगे। भाई दोनों का डिजाइन में काफी फर्क है, काफी रात दिन का फर्क है। देखो दो तरीके के बंदे होते हैं, इसको जिसको कि एकदम गेमिंग चाहिए होता है, गेमिंग जैसा प्रोडक्ट चाहिए होता है, और एक होता है जिसको नॉर्मल चाहिए होता है। तो दोनों के लिए यहाँ पर चॉइस काफी अच्छी है। जो बोट का इमोर्टल सीरीज है उसमें आपको जो डिजाइन मिलेगी वो बिल्कुल आपको एकदम गेमिंग रिलेटेड मिलेगी, जहां पर एलईडी लाइट्स वगैरह आपको मिलेंगे, पूरा ट्रांसपेरेंट जैसा केस आपको मिलेगा, एक अच्छा मतलब कि गेमिंग वाइब वाला प्रोडक्ट आपको देखने मिलेगा। और जो Airdopes Max है वो एकदम नॉर्मल डिजाइन में आपको मिलेगा, कोई वहां पर आपको तामझाम नहीं मिलेंगे, कोई ज्यादा आपको लाइट्स वगैरह नहीं मिलेगी, कोई आरजीबी लाइट्स नहीं मिलेगी, वो बिल्कुल एकदम नॉर्मल मिलेगा। अब वो भाई आपके ऊपर डिपेंड करता है कि भाई डिजाइन आपको कौन सा पसंद आ रहा है, आपको आरजीबी लाइट चाहिए या फिर आपको नॉर्मल चाहिए। अब एक बात ध्यान रखिएगा कि अगर आपको आरजीबी मिल रहा है ना तो थोड़ा बहुत बैटरी बैकअप वहां पर ड्रेन होता है, क्योंकि वहां पर बड्स में भी आपको आरजीबी मिलेगी, केस पे भी आपको आरजीबी मिलेगी, तो थोड़ा बहुत बैटरी बैकअप वहां पर ड्रेन होगा। बाकी जो डिजाइन आपको पसंद आ रहा हो वो मैं आपके ऊपर छोड़ूंगा भाई, वो आपको पसंद आ रहा हो वो आप ले सकते हैं। कलर चॉइस भी अलग अलग आपको मिल जाती है, कलर्स भी आप इसमें चूज कर पाओगे। अब आती है मेन डिफरेंस वाली बात इसके साउंड सेक्शन की। देखो भाई दोनों में आपको बोट का सिग्नेचर साउंड मिलेगा, दोनों में आपको ईयर टिप्स वाला डिजाइन है, दोनों की फिटिंग अच्छी है, दोनों का साउंड अच्छा मिलेगा। मैं जहां तक बोलता हूं भाई मुझे कोई ज्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं मिलेगा साउंड के अंदर, क्योंकि साउंड दोनों सेम प्रोडक्ट है, सेम ब्रांड है, सेम सिग्नेचर साउंड मिल रहा है, तो कोई ज्यादा बड़ा चेंज तो आपको नहीं मिलेगा सॉन्ग में, थोड़ा बहुत डिफरेंस मिलेगा। बाकी वो जो थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा या कुछ भी होगा ना, वो मैं जब दोनों का अनबॉक्सिंग करूंगा तब आपको जरूर से बता दूंगा। boat immortal 171 मैंने ऑर्डर लगा दिया है, शायद कल परसों तक मेरे पास में आ जाएगा, मैं वीडियो दे दूंगा। और बोट का Airdopes Max है वो मेरे पास में कल लगेगा सेल में ही भाई, अभी तक सेल में भी नहीं आया, वो कल आएगा जब मैं उसको बाय करूंगा और आपको फटाफट से अनबॉक्सिंग उसका भी दे दूंगा। तब मैं आपको दोनों का साउंड एक्चुअल बता दूंगा कि कैसा है। बाकी दोनों में साउंड काफी अच्छा आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Then यहाँ पर आपको दोनों में क्वाड माइक ईएनसी का सपोर्ट मिल जाएगा। जब भी आप इसमें कॉलिंग पे बात करोगे तो आपको नॉइस नहीं मिलेगा, विदाउट नॉइस के आप इसमें कॉलिंग पे बात कर पाओगे। तो अच्छा खासा कॉल आपको दोनों में ही देखने के लिए मिल जाएगा। Then बात आती है गेमिंग की, तो यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस मिलेगा। जो बोट का immortal 171 है उसमें आपको मिलता है 40 एमएस के लेटेंसी, और जो बोट का airdopes max है उसमें आपको मिलता है 50 एमएस के लेटेंसी। भाई देखो जितना कम लेटेंसी होगा उतना अच्छा गेमिंग आपको मिलेगा। तो 50 एमएस की लेटेंसी airdopes max में मिल रही है तो वहां पर एक एवरेज गेमिंग आपको मिल जाएगी। एंड जो immortal 171 है उसमें आपको काफी तगड़ी गेमिंग देखने मिलेगी, क्योंकि वो स्पेसिफिक गेमिंग के लिए ही बनाया गया प्रोडक्ट है। तो वहां पर आपको 40 एमएस मिल रहा है तो काफी स्मूथ आपको गेमिंग मिलेगी, विदाउट लेग फ्री आपको गेमिंग देखने मिलेगी। तो अच्छा खासा गेमिंग आपको वहां पर देखने मिल जाएगा। गेमिंग के लिए आप चूज कर सकते हो 171 को। Then बात आती है कनेक्टिविटी की, तो दोनों में आपको कनेक्टिविटी सिस्टम सेम मिलता है। आईडब्ल्यूबी का सपोर्ट है, 5.3 है, 15 मीटर की रेंज है, टच कंट्रोल बड्स है, गूगल असिस्टेंट, सीरी वगैरह आप इसमें एक्सेस कर पाओगे। तो वो चीज दोनों में आपको सेम मिल जाएगी। बाकी अगर प्रोटेक्शन की बात करता हूं तो प्रोटेक्शन में थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको मिलेगा। जो बोट का airdopes max है उसमें आपको IPX5 मिलता है, और जो बोट का immortal 171 है उसमें आपको मिलता है IPX4। दोनों ही वाटरप्रूफ रेजिस्टेंस के साथ में आपको मिल जाते हैं। अगर आप जिम वगैरह के लिए यूज करना चाहो वो दोनों को आप यूज कर पाओगे, काफी अच्छा आपको देखने मिल जाएगा आईपी रेटिंग। अब आती है मेन बात दोनों के बैटरी बैकअप की, जिनमें की सबसे ज्यादा बड़ा चेंज है और सबसे ज्यादा बड़ा कंफ्यूजन है। देखो बोट का airdopes max है उसमें आपको मिलता है 100 हार्स का बैकअप, यानी कि सिंगल चार्जिंग के बाद में with case and with buds 100 घंटे का बैकअप आपको मिलेगा, जो कि टाइप सी पोर्ट सपोर्टेड है एंड ये फास्ट चार्जिंग को भी सपोर्ट करता है। और सेम वहीं पे आपको जो boat immortal one, one seven one है उसमें आपको मिलता है 40 घंटे का बैटरी बैकअप, वो भी डिपेंड करेगा आपके यूजर्स पर। वहां पर भी सिंगल चार्जिंग के बाद में with case and with buds आपको 40 घंटे का बैकअप मिलता है, टाइप सी है, फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। अब देखो भाई, अगर आपको स्टडी के लिए चाहिए, मतलब कि आप स्टडी करना चाहते हो, पढ़ाई के लिए चाहते हो, या फिर आपको एक लॉन्ग टर्म कहीं जाना होता है, ट्रेवलिंग वगैरह करनी होती है, तब आपको एक अच्छा बैकअप चाहिए, तब आपको airdopes max की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि वहां पर बैटरी बैकअप काफी मॉन्स्टर आपको मिल रहा है। लेकिन भाई अगर आपको घर पे ही रहना है, आपको ओनली फॉर गेमिंग करना है, तब आप जा सकते हो इमोर्टल के पास में, क्योंकि वहां पर आपको उसी हिसाब से गेमिंग मिलती है, क्योंकि भाई वहां पर आरजीबी लाइट्स भी है, लेटेंसी भी काफी कम है, तो उसी हिसाब से आपको वहां पर बैटरी बैकअप मिलेगा। भाई देखो दोनों का अब आती है कैलकुलेशन की बात कि भाई हमको कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं लेना चाहिए, तो वही चीज मैं आपको बता रहा हूं। देखो भाई अगर आपको गेमिंग करना है ना, कि भाई मेन मोटिव मेरा गेमिंग है, देखो कॉलिंग के लिए और साउंड के लिए दोनों ही अच्छे हैं, दोनों में कोई दिक्कत आपको नहीं मिलेगी, लेकिन मेन जो मोटा मोटा फीचर्स है कि भाई मुझे ओनली फॉर गेमिंग ही चाहिए, मुझे गेमिंग ही करना है, तब आप जा सकते हैं boat immortal 171 की तरफ। लेकिन अगर आपका मेन मोटिव है कि यार मुझे हल्की फुल्की गेमिंग करनी है, मुझे ज्यादा गेमिंग में नहीं करता हूं, हल्की फुल्की बस मतलब टाइम पास के लिए गेमिंग करता हूं, एवरेज गेमिंग चल जाएगा मेरे को, तब आप boat airdopes max ले सकते हो। यहाँ पर आपको साउंड अच्छा मिलेगा, कॉलिंग अच्छी मिलेगी, गेमिंग एक एवरेज मिल जाएगी, बाकी बैटरी बैकअप काफी तगड़ा मिलेगा। तो मे भी यहां तक आने के बाद में सारा कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। अगर आपका मेन मोटिव गेमिंग है तब आप 171 ले सकते हो। बाकी अगर आपको एक ऑलराउंडर चाहिए जिसमें कि आपको एवरेज गेमिंग बाकी सारी तब, बाकी चीजें सारी तगड़ी चाहिए, तब आप जा सकते हो वहां पर boat Airdopes max की तरफ। लेकिन अगर आपका मन है कि यार मुझे कॉलिंग भी अच्छी चाहिए, गेमिंग भी अच्छा चाहिए, साउंड भी अच्छा चाहिए, तब आप फिर बोट इमोर्टल ही जाओ, क्योंकि वहां पर तीनों चीजें आपको अच्छी मिलेगी। लेकिन वहां पर आपको थोड़ा बहुत बैटरी बैकअप से सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, वो आपको देखना पड़ेगा, वो आपको चार्ज करना पड़ेगा। भाई देखो यहां तक आने के बाद में सारा कुछ आप समझ गए होंगे। एक चीज लास्ट में ज्यादा ज्यादा बोलता हूं कि भाई दोनों को आप जितना जल्दी हो उतना जल्दी बाय कर लीजिएगा, क्योंकि दोनों ही स्पेशल प्राइस पे हैं और दोनों ही सेल में है। बाद में जो प्राइस होगी वो सत्रह सौ सोलह सौ तक जा सकती है, तो उससे पहले बाय करोगे एक अच्छा डील मिल जाएगा। बाकी भाई इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।